आप अगर वही पुरानी दाल खाके बोर हो गया हैं तो आप एक बार इस तरीके से यह दाल बना कर खाएगा और आपको खाने में बहुत इस्वादिश्ट लगेगा तो मैं ले रहे हूं यहां मसूर की दाल और आज हम बनाने वाले हैं मसूर की दाल अगर आप अरहर की दाल तूर की दाल खाकर बोर हो गया हैं तो आप एक बार इस तरीके से इस दाल को बनाएगेगा बहुत ही तेस्टी लगती है और इसके बहुत सारे हिल्थ बेनिफिट भी होते हैं तो आईए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं सबसे पहले मसूर को हमने अच्छे से वाश कर लिय दिया है 2-3 पानी से फिर उसे हमने 15-20 मिट के लिए रख दिया है अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे गुनगुने पानी में भी 5-10 मिट के लिए रख सकते हैं तो करना बहुत ज़रूरी है इससे क्या होता है कि अगर आप दाल को सोक करके बनाते हैं तो आपको आइसडिटी नहीं होती है तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा फिर जब आप इसे सोक कर लिजेगा तब आप इसे कुकर में डालिएगा और परियात मातरा में पानी डाल करके आप इसे एक विशल आने तर पका लिजेगा साथि उसमें हल्दी और नमक ज़रूर आइड क चटक जय तब उसमे डालेंगे अद्रक लहसन, हरी मिर्च और प्याज को बारिक चॉप करके और इसको अच्छे से कलर चेंज होने तक पका लेंगे फिर इसमें हम डालेंगे हमारे बेसिक मसाले जैसे हल्दी नमक सबजी मसाला थोड़ा सा गरम मसाला जो कि मेरा घर का बना हुआ है अगर आपको इसकी रसीपी चाहिए तो मैं दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगे आप वहां से चेक कर लीजेगा वैसे तो मेरे चैनल पर इसकी फूल वीडियो बनी हुई है आप चाहिए तो वहां से भी देख सकते हैं फिर इसे हम अच्छे से भून लेंग बॉल के हुई दाल और इसको बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और बस इसे एक नट के लिए एक बॉल आने देंगे फिर इस पर डालेंगे हम बारिक किया हुआ हरा धनिया और देखिए इस तरीके से हमारी मसूर दाल बनके तयार हो जाती है आप इसे रोटी चावल प इसाथ सेर करती रहोंगी मिलती हूं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक एर और बाबाए